Nifty के अंदर नेक्स्ट मार्केट का क्या व्यू रहेगा मेरा, मैं आपको वो समझा देता हूँ। सबसे पहले दो ट्रेंड लाइन मैं बता रहा हूँ, वो आप ड्रॉ कर दीजिए ताकि आपके लिए ये काफ़ी वर्क करेगा। तो ये स्टार्टिंग पॉइंट्स में आप देख लीजिए, जो इनके पॉइंट्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। ये अगस्त के अंदर का ये जो पॉइंट है पंद्रह आठ सौ नब्बे के आसपास का, फिर उसके बाद ये पॉइंट्स लेना आप सोलह दो सौ अंठानवे, और फिर ये लास्ट का जो अभी हाई बना था सत्रह दो सौ उन्नीस, तो इसको मिला के एक ऊपर की तरफ लाइन ड्रॉ कर दीजिएगा। और नीचे के लिए ये जो देखिएगा आप, ये वन आवर के चार्ट पे है, वन आवर का चार्ट लीजिएगा, पंद्रह पाँच सौ तीस के आसपास की जो ये वन आवर की कैंडल थी इसको, और फिर इसको मिलाइएगा ये जो सोलह चार सौ चालीस के आसपास की कैंडल को, और फिर ये आपके आता है सोलह पाँच सौ तिरासी। ये वन आवर का चार्ट है, तो वन आवर के ऊपर सबसे पहले आप इन दो लाइन को ड्रॉ कर दीजिएगा। तो लगभग लास्ट डेढ़ महीने से मार्केट इसी रेंज के अंदर ऊपर जा रहा है। तो अगर किसी ने अगर पहले ये ड्रॉ किया होता तो कंटिन्यूसली वो इस चीज़ को वर्क कर पा रहा होगा, बट अभी भी आप इसको ड्रॉ करके रखिए ताकि आपके लिए आने वाले टाइम में आप इसको देखकर स्विंग ट्रेडिंग के जो डिसीजंस होते हैं या हमें कहाँ बाई करना है या कहाँ प्रॉफिट बुक करना है, एटलीस्ट वो पता चल जाएगा, और कहाँ से हमें आगे लॉन्ग के लिए जाना है। और उसके बाद एक इन दोनों के मिडल में हमेशा मार्केट जब भी आगे जाता है तो तीन डायरेक्शन में जाता है। या तो मैं आपको ड्रॉ करके बताता हूँ कि मार्केट एक तो जाना होगा तो इस तरीके से बनाएगा, और फिर नीचे सेम पैरेलल इस तरीके का बनाएगा, या फिर अगर मार्केट को जाना है तो वो इस तरीके से बनाएगा, और अगर मार्केट को अप ट्रेंड में जाना है तो फिर मार्केट इस तरीके से एक चैनल चैनल बना के वर्क करता है। मार्केट कभी भी आप देखिएगा जब भी वर्किंग करता है एक चैनल बना के इस तरीके से वर्क करे। और अगर मार्केट चैनल में नहीं है, मतलब आपका सेटअप मार्केट अपने जो पर्टिकुलर एक सेटअप के तहत काम करता है वो वर्क नहीं कर रहा, तो उस समय हमें अवॉइड करना होता है। और अगर हम इस लेवल को पहचान लेते हैं जो अपर हाई होते हैं और जो नीचे का बैंड होता है, अगर बैंड को पहचान लेते हैं तो हम एक एग्जैक्ट पॉइंट पर एंट्री कर सकेंगे और एग्जैक्ट पॉइंट पर एग्जिट कर सकेंगे। तो यही चीज़ है, आप इन दो लाइनों को देख लीजिए। और एक बीच की मिडल की जो ट्रेंड लाइन है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये आप करिएगा, चार्ट को थोड़ा और मैं छोटा कर देता हूँ। ये आप सिक्स आप देखिएगा जब वन आवर के चार्ट पे देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ से आप स्टार्ट करिएगा, ये आपको वैसे चार्ट देखकर पता चल जाएगा, लगभग सोलह एक सौ पैंतालीस से और इसको फिर इससे मिलाइएगा सोलह चार सौ छिहत्तर से और इसको कंटिन्यू आगे बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। और उससे आपको तीन चीज़ें क्लियर हो जाएगी कि अब हमें मार्केट में कहाँ पे बाई करना है, कहाँ पे सेल करना है लॉन्ग टर्म के लिए, वो ये डिसाइड करता है। ये मार्केट का स्ट्रक्चर है जो पिछले डेढ़ महीने से चल रहा है कंटिन्यू। अब आगे के लिए हमें किस तरह से काम करना है, मैं चार्ट को छोटा कर लेता हूँ, पाँच मिनट का बना लेता हूँ। अब हम यहाँ पे देखेंगे ये जो मिडल की लाइन थी, मार्केट ने लास्ट टाइम यहाँ से सपोर्ट लेकर मार्केट ऊपर आया था। और जब भी आप एक चीज़ देखेंगे, जो बड़ी वाली ऊपर की लाइन मैंने देखी थी, मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, फिर मार्केट ने यहाँ रेजिस्टेंस लिया, यहाँ मार्केट इसको ऊपर गया, लेकिन अगर यहाँ से ऊपर जाने के बाद इसको मार्केट वापस अंदर की तरफ नहीं डाउन करता और यहाँ से सपोर्ट लेकर ऊपर जाता, तो फिर से अभी जितनी रैली आई है ना, इससे भी ज़्यादा रैली कंटिन्यू करता मार्केट। अभी यहाँ से फिर नेक्स्ट दो दिन से कंटिन्यू मार्केट इसको रेजिस्टेंस लेके नीचे आ रहा है और आज फिर मार्केट यहाँ ऊपर गया था तो इसको रेजिस्टेंस लेकर नीचे आया है। तो अब हमें नेक्स्ट जब भी हम कॉल के लिए अप्लाई करेंगे, जब भी आपको कॉल लेना है तो आपको एक पॉइंट ये याद रखिएगा, जो मार्केट का लास्ट हाई था, मैं आपको ये बता देता हूँ, ये लगभग 430 के आसपास, 436, 436, 430 का ये जो रेंज है, ये जब भी मार्केट 432 30 को क्रॉस करे तब आप लेंगे। लेकिन उस टाइम आपका जो टारगेट है वो अगेन ये जो लाइन है, ये ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन के आसपास आते ही आपको प्रॉफिट बुक करना है एक बार। आगे अगर इसको ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर जाता है तो नो डाउट हम फिर से ट्रेड लेंगे और हमारा इस ट्रेंड लाइन के नीचे का जो भी लास्ट स्विंग होगा इसको स्टॉप लॉस मान लेंगे और हम इसको आगे फिर कंटिन्यू करेंगे। और उसके बाद कल के लिए अगर हम देखें तो मार्केट ने ये जो पॉइंट है 300 लास्ट का आज का स्विंग था, दो सॉरी एक मिनट, 288 ये आज का स्विंग था। और उसके बाद यहाँ पे मार्केट काफ़ी देर रुका था और उसके बाद यहाँ से सपोर्ट लेते हुए मार्केट ने कंटिन्यूसली एक 100 पॉइंट की रैली दी थी और फिर मार्केट वहीं उसी पॉइंट से रिवर्स हो गया। तो अब हमें क्या करना कि अगर किसी भी टाइम हमें सी लेना है तो मार्केट जैसे इसको कल अगर क्रॉस करता है तो इसको क्रॉस करने के बाद हमें सी लेना है और हमारा टारगेट यहाँ तक का होना चाहिए, इस लगभग ये 30 से 40 पॉइंट का ही हमें इस एक बार टारगेट रखना। अगर मार्केट इसको भी ऊपर जाके ब्रेक करता है देन हमें नेक्स्ट 100 पॉइंट के लिए हम आराम से बैठ सकते हैं इसको क्रॉस करने के बाद, और हमारा स्टॉप लॉस बहुत छोटा बन जाएगा। अगर हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस के ऊपर बाई या सेल करते हैं ना तो हमारा स्टॉप लॉस बहुत छोटा हो जाता है, और अगर बीच में कहीं करते हैं तो स्टॉप लॉस बहुत बड़ा बन जाता है। तो कल के लिए आपको एक तो कॉल कब बाई करना है, जब भी मार्केट इसको जो लास्ट हाई था इसको ब्रेक करे तो, और उसके बाद हमारा ये रेंज होगी इसके ऊपर जहाँ तक जाएगा। अगर मार्केट कल नहीं करता है परसों करता है तो फिर हमें देख लेंगे कि यहाँ से ब्रेक करने के बाद हमारा ये टारगेट बड़ा हो जाएगा चार सौ छियासी तक का। और पुट कहाँ पे लेना है, जब भी अगर आप मार्केट कल डाउन जाता है नॉर्मली, तो यहाँ से आप जैसे ही डाउन जाए, ये आज का है, आज की क्लोजिंग से 350 से नीचे आए तो आप 20 पॉइंट या 15 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के आप यहाँ पे पुट बाई कर सकते हैं। लेकिन पुट में आपका नीचे का टारगेट क्या होना चाहिए, ये जो बीच वाली लाइन हमने ड्रॉ की थी, ये ट्रेंड लाइन, इस ट्रेंड लाइन के आसपास अगर मार्केट आता है तो आपको तुरंत एक बार के लिए प्रॉफिट बुक करना है और उसके बाद अगर इसको ब्रेक करता है, ब्रेक करके रिटेस्ट करे तो हम आगे फर्दर पुट के लिए बैठ सकते हैं, जिसमें हमें आराम से 100 पॉइंट मिल जाएंगे। लेकिन अगर मार्केट यहाँ कहीं ओपन होता है इसके जस्ट आसपास, तो हमें कोई ट्रेड नहीं लेना, हमें वेट करना है कि एक बार मार्केट या तो इससे सपोर्ट ले, अगर इस ट्रेंड लाइन से सपोर्ट लेते हुए ऊपर जाता है तो डेफिनेटली हम इसको यहाँ का जो लास्ट स्विंग होगा इसका स्टॉप लॉस लगाते हुए यहाँ से कॉल बाई करेंगे और हमारा टारगेट लगभग हम इसको बना सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ से इसको ब्रेक करता है, इस स्विंग को ब्रेक करता है, देन हम डेफिनेटली यहाँ पे फिर से पुट में बाई पुट लेंगे। और अगर मार्केट ने ये जो आज का लो था 288 इसको भी ब्रेक कर दिया अगेन, देन हम इसको ब्रेक करने के बाद हमारा आराम से टारगेट बनेगा 223, सत्रह दो सौ तेईस। तो कल के लिए मेरा ये व्यू था। अब आप देख लीजिए कि आपको किस तरह से काम करना है। बट मैन ये जो ट्रेंड लाइन है, मैंने आपको बोला था इस तरीके से ट्रेंड लाइन को आप ड्रॉ कर दीजिएगा अपने चार्ट पर। और ये जो तीन ट्रेंड लाइन है इसको कंटिन्यू आप लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हैं। जब भी मार्केट इसके आसपास आके अगर सपोर्ट ले आपको बाई करना है। अगर यहाँ से गिरता है और यहाँ कहीं मार्केट आता है सत्रह हज़ार के आसपास तो डेफिनेटली आपको यहाँ से कॉल बाई करना ही है। ये आ, कल का नहीं बोल रहा हूँ मैं, आने वाले तीन चार पाँच दिन, हफ्ता भर, दस दिन कभी भी हो सकता है। अगर मार्केट यहाँ से गिरता नहीं है, साइडवेज ही रहता है, तो ये ट्रेंड लाइन ऊपर जाने के बाद मार्केट आपको यहाँ कहीं आसपास मिल जाए तो ये ट्रेंड लाइन इस तरह से वर्क करेगा। तो आप देख लीजिएगा कि आपको कॉल किसी भी हाल में सत्रह चार सौ तीस के ऊपर जाने पर ही लेना है और नीचे अगर आपको कॉल लेना है तो ये जो पॉइंट है यहाँ इसके आसपास, इस ट्रेंड लाइन के आसपास अगर सपोर्ट लेकर ऊपर जाए तो हम कॉल लेंगे और इसको ब्रेक करके नीचे जाए डेफिनेटली हम पुट बाई करेंगे। तो ये एक छोटा सा मेरा रिव्यू था, आप अगर अच्छा लगे तो हमें बताइएगा मैसेज करके ज़रूर।